सो हे टेकीज, कैसे हो आप सभी लोग। तो दोस्तों जो Oppo smartphone company है ना, वो अपने टॉप नॉच लेवल के डिज़ाइन और तगड़े कैमरे की क्वालिटी के लिए जानी जाती है और Oppo के स्मार्टफोन ऑनलाइन से ज़्यादा ऑफलाइन में आपको बिकते हुए देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आपका बजट 15 से 20 हज़ार के आसपास है और अभी आप इस बजट में कंफ्यूज है कि कौन से Oppo smartphone के साथ जाना चाहिए, तो मैंने आज आपके लिए सेलेक्ट किए हैं top 5 best Oppo smartphone under 20,000। बिना किसी तरीके के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट नंबर 5 पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है Oppo की तरफ से Oppo K10 4G। So guys, अगर आपका बजट 14 से 15 हज़ार के आसपास है और इस बजट में आपको कोई सा एक जबरदस्त लेवल का Oppo का स्मार्टफोन चाहिए तो आप K10 4G को जरूर कंसिडर कर सकते हैं, जो कि एक ऑनलाइन स्मार्टफोन है और बजट के अकॉर्डिंग आपको वैल्यू फॉर मनी वाली स्पेसिफिकेशन भी मिल जाती है। बात कर लेते हैं स्पेसिफिकेशंस के, तो यहाँ पर आपको 6.59 इंचेस की फुल HD plus वाली एक IPS LCD panel मिल जाती है जो कि 90 Hz के रिफ्रेश रेट पे वर्क करती है। 600 nits की पिक ब्राइटनेस मिल जाएगी, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है और 3.5 mm का हेडफोन जैक मिल जाता है। यहाँ पर आपको Qualcomm की तरफ से Snapdragon 680 वाला एक 4G processor मिलेगा। Out of the box smartphone ColorOS 11.1 पे वर्क करते हुए देखने को मिलेगा। Android 11 आता है। 5000 mAh की बैटरी दी गई है जो कि सपोर्ट करती है 33 वोट का super VOOC fast charging speed को। यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का बोके शूटर और तीसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मैक्रो शूटर है। फ्रंट में भी आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलेगा। सोनी का सेंसर यूज किया गया है। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको 1080p तक की वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिलता है। उसके साथ साथ नेचुरल रीटचिंग, नाइट मोड और एक्सपर्ट मोड जैसे फोटोग्राफिक मोड्स मिल जाएंगे। IP5X का सर्टिफिकेशन मिल जाता है। डायनेमिकली रैम को एक्सपांड कर सकते हैं। LPDDR4X की रैम है, UFS 2.2 की स्टोरेज है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की, तो करंटली स्मार्टफोन का 6+128 GB ROM वाला वेरिएंट आपको मिल जाएगा 13,990 रुपीज में। उसके बाद बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट में नंबर 4 पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है Oppo की तरफ से Oppo A96। सो गाइस, अगर आपको 18,000 तक के बजट में कोई ऐसा एक बेस्ट Oppo का स्मार्टफोन चाहिए तो आप Oppo की तरफ से A96 के साथ जरूर जा सकते हैं, जो कि एक 4G device है। यहाँ पर आपको 6.59 इंचेस की फुल HD plus वाली एक IPS LCD panel मिलती है जो कि 90 Hz के रिफ्रेश रेट पर वर्क करती है। 600 nits की पिक ब्राइटनेस मिल जाएगी। बात करें प्रोसेसर की, तो यहाँ पर आपको Qualcomm की तरफ से Snapdragon 680 वाला प्रोसेसर मिलने वाला है, जो कि आपको मीडियम लेवल तक की गेमिंग के साथ साथ normal day to day uses में अच्छी खासी परफॉर्मेंस निकाल के दे देगा। Out of the box smartphone ColorOS 11.1 पे वर्क करता है। 5000 mAh की बैटरी दी गई है जो कि सपोर्ट करती है 33 वाट के super VOOC fast charging speed को। यहाँ पर आपको डुअल कैमरा सेटअप मिलेगा, जिसमें से प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का बोके शूटर और फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर दिया गया है। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको 1080p तक की वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिलेगा। IPX4 का वाटरप्रूफ सर्टिफिकेशन है, IP5X का डस्ट प्रूफ सर्टिफिकेशन है, LPDDR4X की रैम मिल जाती है, UFS 2.2 की स्टोरेज है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की, तो करंटली स्मार्टफोन का 8+128 GB ROM वाला वेरिएंट आपको मिल जाएगा 17,999 रुपीज में। उसके बाद बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट में नंबर 3 पे जो स्मार्टफोन आता है वह था Oppo की तरफ से Oppo K10 5G।
सो गाइस, इस स्मार्टफोन को मैंने उन लोगों के लिए रखा है जिन्हें 16-17 हज़ार तक के बजट में कोई सा एक बेस्ट ओप्पो का स्मार्टफोन चाहिए जहां पर आपको तगड़ी स्पेसिफिकेशन तो मिले ही मिले, उसके साथ साथ एक पावरफुल लेवल का 5G processor भी मिल जाए, तो आप ओप्पो की तरफ से Oppo K10 5G के साथ जरूर जा सकते हैं। यहाँ पर आपको 6.56 इंचेस की HD+ वाली एक IPS LCD panel मिलती है जो कि 90 Hz के रिफ्रेश रेट पे वर्क करती है। 600 nits की पिक ब्राइटनेस मिल जाएगी, 3.5 mm का हेडफोन जैक मिलता है। बात करें प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 810 वाला एक पावरफुल 5G processor मिलता है जो कि आपको normal day to day uses में और मीडियम से हेवी लेवल तक की गेमिंग में अच्छी खासी परफॉर्मेंस निकाल के दे देगा। Out of the box smartphone Android 12 पे आता है, ColorOS 12.1 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिलने वाला है। 5000 mAh की बैटरी दी गई जो कि 33 वाट का super VOOC fast charging speed को सपोर्ट करती है। यहाँ पर आपको डुअल कैमरा सेटअप मिलेगा, प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का है, दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का डेप्थ और फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी जिटर मिलने वाला है। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको 1080p तक की वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके साथ साथ पोर्ट्रेट, रीटचिंग, नाइट मोड और सुपर स्लो मोशन जैसे फोटोग्राफिक मोड्स मिल जाएंगे। IPX4 का वाटर रेजिस्टेंट वाला सर्टिफिकेशन मिलता है। Ultra linear dual stereo speakers मिल जाते हैं। रैम एक्सपेंशन का सपोर्ट भी दिया गया है। LPDDR4S के रैम है, UFS 2.2 के स्टोरेज है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो करंटली स्मार्टफोन का 8+128 GB ROM वाला वेरिएंट आपको मिलने वाला है 16,999 रुपीज में। उसके बाद बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट में नंबर सेकंड पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है ओप्पो की तरफ से Oppo A78 5G। So guys, अगर आपको 18-19 हजार तक के बजट में कोई ऐसा एक बेस्ट और लेटेस्ट ओप्पो का स्मार्टफोन चाहिए जहां पर आपको 5G processor भी देखने को मिल जाए तो आप ओप्पो की तरफ से A78 5G को जरूर कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको 6.56 इंचेस की HD+ वाली IPS LCD panel मिलती है जो कि 90 Hz के रिफ्रेश रेट पे वर्क करती है। 600 nits की पिक ब्राइटनेस मिल जाएगी, पैंडा ग्लास प्रोटेक्शन मिल जाता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया और 3.5 mm का हेडफोन जैक भी मिलने वाला है। बात करें प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 700 वाला प्रोसेसर मिल जाता है जो कि 7 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे वर्क करता है। Out of the box smartphone Android 13 पे आता है और ColorOS 13 पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिल जाएगा। 5000 mAh की बैटरी मिल जाती है जो कि सपोर्ट करती है 33 वाट के super VOOC fast charging speed को। यहाँ पर आपको डुअल कैमरा सेटअप मिल जाता है जिसमें से प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, दूसरा कैमरा 8 मेगापिक्सल का और फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी जिटर भी दिया गया है। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको 1080p तक की वीडियोस 30 FPS पे रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिलता है। उसके साथ साथ बहुत सारे फोटोग्राफिक मोड्स मिल जाएंगे, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं, IPX4 का वाटर रेजिस्टेंट वाला सर्टिफिकेशन है। Out of the box smartphone दो कलर वेरिएंट के साथ आता है। LPDDR4S की रैम है, UFS 2.2 के स्टोरेज है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो करंटली स्मार्टफोन का 8+128 GB ROM वाला वेरिएंट आपको मिल जाएगा 18,999 रुपीज में। उसके बाद फाइनली बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट में नंबर 1 पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है ओप्पो की तरफ से Oppo F21s Pro और ओप्पो की तरफ से F21 Pro। दोनों स्मार्टफोन में आपको बिल्कुल सेम टू सेम स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाती है। तो अगर आपको 20,000 के बजट में कोई ऐसा एक अल्टीमेट लेवल का ओप्पो का स्मार्टफोन चाहिए जहां पर आपको तगड़ा डिजाइन देखने को मिल जाए, अच्छी खासी कैमरे की क्वालिटी हो, तो आप ओप्पो की तरफ से F21 Pro को जरूर कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पर आपको 6.43 इंचेस की फुल HD+ वाली AMOLED display मिल जाती है जो कि 90 Hz के रिफ्रेश रेट पे वर्क करती है।
600 nits की पिक ब्राइटनेस मिलने वाली है। कॉर्निंग के गोरिल्ला ग्लास 5 का सपोर्ट मिलेगा और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया गया है। यहाँ पर आपको क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन 680 वाला एक पावरफुल 4G processor मिलता है। Out of the box smartphone Android पे आता है। कलर OS पे आपको वर्क करते हुए देखने को मिल जाएगा। 4385 mAh की बैटरी दी गई जो कि सपोर्ट करती है 33 वाट के सुपर वुक फास्ट चार्जिंग स्पीड को। यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा। प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का डेप्थ और तीसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस है। फ्रंट में भी आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी जिटर मिल जाएगा। सोनी का सेंसर यूज किया गया है। स्मार्टफोन के मेन कैमरे में आपको 1080p तक की वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिलता है। उसके साथ साथ 30x तक मैग्निफिकेशन वाला लेंस मिल जाएगा और बहुत सारे फोटोग्राफिक मोड्स दिए गए हैं जैसे कि selfie HDR mode, bokeh flare mode जैसे। IPX4 का वाटर रेजिस्टेंट वाला सर्टिफिकेशन मिलने वाला है। रैम एक्सपेंशन का सपोर्ट भी दिया गया है। LPDDR4X की रैम है, UFS 2.2 के स्टोरेज है। और अगर फाइनली बात करें प्राइसिंग की तो करंटली स्मार्टफोन का 8+128 GB ROM वाला वेरिएंट आपको देखने को मिल जाएगा 20,999 रुपीज में। तो दोस्तों ये होता था हमारे इसके टॉप 5 बेस्ट ओप्पो स्मार्टफोन जिनकी प्राइसिंग आपको 20,000 के आसपास देखने को मिल जाएगी। आप अपने नीड और बजट के अकॉर्डिंग किसी भी ओप्पो स्मार्टफोन को 15 से 20,000 के बजट में कंसीडर कर सकते हैं। बाकी दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा ये आज का वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर आपको मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।